नमस्कार, आप देख रहे हैं next9awaz, मैं हूं आपके साथ सिराज। भारत में ही नहीं विदेशों में भी निष्पक्ष इलेक्शन करवा चुका है भारत का चुनाव आयोग। साल था उन्नीस सौ इक्यावन बावन में भारत के पहले लोकसभा चुनाव ने दुनिया भर में हलचल पैदा कर दी थी। भारत में सफलतापूर्वक चुनाव कराने के बाद सूडान का ध्यान भी भारतीय चुनाव आयोग की तरफ आकर्षित हुआ और उसने तत्कालीन मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन को उन्नीस सौ तिरपन में सूडान में पहला संसदीय चुनाव कराने के लिए आमंत्रित किया। भारत में निष्पक्ष चुनाव को लेकर आए दिन राजनीतिक दल भारतीय चुनाव आयोग पर सवाल उठाते हैं, लेकिन चुनाव आयोग ने आज़ादी के सात दशकों में निष्पक्ष चुनाव कराने के मामले में देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी विश्वसनीयता हासिल की है। आपको जानकर यह हैरानी होगी कि भारतीय चुनाव आयोग न सिर्फ देश में बल्कि विदेशों में भी चुनाव का संचालन कर चुका है। साल उन्नीस सौ इक्यावन बावन में भारतीय चुनाव आयोग की सफलता को देख भारत में सफलतापूर्वक चुनाव हुआ। उसके बाद से सूडान का ध्यान भी भारतीय चुनाव आयोग की तरफ आकर्षित हुआ और उसने तत्कालीन मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन को उन्नीस सौ तिरपन में सूडान में पहला संसदीय चुनाव कराने के लिए आमंत्रित किया। न्यूज एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक सेन ने सूडान में चुनाव आयोजित करने, भारतीय चुनाव के नियम और कानूनों की जानकारी लेने और अफ्रीकी अरबी राष्ट्र की जरूरतों के अनुरूप उपयुक्त संशोधन करने में चौदह महीने बिताए। चुनाव आयोग के अभिलेखीय के अनुसार पहले आम चुनाव उन्नीस सौ इक्यावन बावन की सफलता ने भारत को लोकतंत्र की ठोस जमीन तैयार कर कर दी थी। तत्कालीन मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन को सूडान में चुनाव कराने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय आयोग अध्यक्षता के लिए नामित किया गया था। उन्होंने अफ्रीकी अरबी राष्ट्र की आवश्यकताओं के अनुरूप इस विषय पर भारतीय कानूनी और प्रक्रियाओं को आंशिक रूप से संशोधित करते हुए चुनाव आयोजित करने में चौदह महीने बिताए। वयस्क मताधिकार के आधार पर वो सूडान चुनाव कराने में सफल रहे। नेतृत्व में उन्नीस सौ बावन का पहला आम चुनाव देश के लिए बेहद महत्वपूर्ण था, क्योंकि इसी के बाद सभी चुनाव के लिए मानक तैयार किए गए। सेन ने शून्य से शुरुआत की थी। जिस वक्त देश में पहले आम चुनाव की कल्पना की गई थी, उस वक्त चुनाव आयोग के लिए कोई स्थायी अस्थायी कर्मचारी नहीं था, कोई बुनियादी ढांचा भी नहीं था, ना कोई प्रशिक्षण की सुविधाएं थी। फिलहाल चुनाव आयोग की ये थी कहानी। आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9awaz के साथ।